प्रभारी प्रचारिय डॉक्टर संजय चौधरी की इस्तिफे की मांग को लेकर छात्र जदियू का अंदोलन आज थम गया लेकिन यह अंदोलन 21 दिसंबर को एक बार फिर से आकरामक रूख के साथ चेतावनी भी दे गया है इस से पहले आज चात्र जदियू ने प्रभारी भीसी को हटाये जाने के विरोध में विस विद्याले के मुख गेट पर ताला जड़ दिया और गेट के सामने अपनी मांगों के विरोध में बैट गया इस दोरान छात्रों ने प्रवारी विसी के खिलाप जमकर वीरोत प्रदसन के साथ नारे बाजी भी की हम लोग आज इसलिए उतलाबंदी विस्विद्याले में किये हैं कि जब तक भरष्टाचार में सनलिप्त परभारी कुलपती संजय चौदरी इस्थीपा नहीं दे देते हैं वहीं दूसरी ओर छात्र जदियू के विरोध में एनस यूआई और अंग करांती सेना के सिसी रंजन ने विस्विद्याले के मुख गेट पर लगे ताले को खुलवाने की मांग मौजूद अधिकारी और मजिस्टेट से की और परभारी भीसी के समर्थन में एक जूटता दिखाते वे उनके कारियों का भी खुब सरहना किया साथ ही जदियू छात्रों के विरुद्ध ठाने में मामला दर्ज कराने की बात भी कही है हाला कि छात्रों के उग्र प्रदर्शन और उनकी मांग को जायज ठराते वे कॉलेज के अधिकारी ने तैनात मलिस्टेट की मदद से चात्रों की मांग पर सामने आये और उग्र चात्रों को सांत्थ कराने के साथ-साथ उनकी मांगों को लेकर उने आस्वास्त भी कराया चांट की तो बिभीन समस्या जरूर है और आप जानते हैं जो जैसे प्रिक्षा समधिय है तो करोना के कारण तो हम लोग पूरा बीष्व प्रभावीत है हमारा विष्विद्याले भी उससे कम प्रभावीत नहीं है लेकिन फिर भी अनों बिष्विद्याले के आगे मेरा पर बतादे की प्रभारी भीशी के इस्थिपय की मांग को लेकर छात्रों का प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा जिससे विश्व विद्याले में पठन पठन के साथ दैनिक कार्य भी ठप पड़ गये हैं कोरोना काल से लेकर अब तक ठप पड़े कारियों से विश्व विद्याले अभी उबर भी नहीं पाया कि छात्रों के रोज के इस आंदोलन से विश्व विद्याले के कर्मियों के अलावा बाहर से आये छात्र छात्राओं को भी दोचार होना पड़ रहा है पूर्पूर के आना जाना इधर लोक डाउन था बंद था खली परहाई में लोग बाधा जालता है। हाला कि छात्र भी मानते हैं कि मामले में जाच के लिए एक उचस्तरी टीम का गठन किया गया है जो जाच में जुठ भी गई है। बाबजुद छात्रों का अंदोलन थमने की जगह जोर पकड़ता जा रहा है। लेटिस्ट खबरों के लिए देखते रहें खबरे आप तक लाइव। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले।